नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर, जहां हम सीख रहे हैं trading Candlestick Patterns के बारे में। अगर आपने हमारा पहला वीडियो नहीं देखा है तो पहले उसे ज़रूर देख लें, क्योंकि उसमें हमने कैंडलस्टिक का परिचय, उसकी बेसिक जानकारी और strategy एक के बारे में बात की थी। आज की इस वीडियो में हम Candlestick Patterns की थोड़ी गहराई में जाएंगे। हम देखेंगे multi time frame, false candlestick reversal और फॉल्स रिवर्सल और इम्परफेक्ट एंट्रीज और स्तर को पहचानने और कैसे इनका सही इस्तेमाल करके आप अपने ट्रेड्स को और बेहतर बना सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और जानते हैं Candlestick Patterns की बारीकियां। चलिए शुरू करते हैं Candlestick Patterns Part 2 को। अब यह है मूल सूत्र मल्टी टाइम फ्रेम्स के उपयोग के साथ और यह है इस रणनीति के मुख्य वेरिएशन। तो पहले शुरू करते हुए जो एक अप ट्रेंड में एक ट्रेंड ट्रेड है मल्टी टाइम फ्रेम्स का उपयोग करते हुए, तो फिर से आपके पास एक अप ट्रेंड था और ट्रेड का अवसर यहाँ रीटेस्टिंग जोन में था। फिर आपको रीटेस्टिंग जोन पर प्रतिक्रिया करने वाली कई लंबी वीक वाली कैंडल्स मिली। अब ट्रेंड परिवर्तन की पुष्टि इस मूवमेंट कैंडल से हुई, जिसका मतलब है कि आप इस ट्रेड में तब तक प्रवेश नहीं कर सकते थे जब तक कि यह मूवमेंट कैंडल यहाँ पर बंद नहीं हो जाती। और यही कारण है कि आप मल्टी टाइम फ्रेम्स का उपयोग करेंगे ताकि आप इस ट्रेड में पहले से ही प्रवेश कर सकें। इसका मतलब है कि कैंडलस्टिक के बनने के बाद आप एक निचले इंट्राडे टाइम फ्रेम में जाएंगे और उस प्राइस एक्शन को देखेंगे जो डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में परिवर्तन का संकेत देता है और इस ट्रेड में पहले ही प्रवेश करेंगे। तो चलिए एक निचला टाइम फ्रेम निकालते हैं और इसे इस एक के साथ रखते हैं। बाईं ओर का चार्ट वह छः घंटे का टाइम फ्रेम है जिससे हमने देखा था, जिसका मतलब है कि हर कैंडल स्टिक छः घंटे का समय दर्शाती है। दाईं ओर का चार्ट वही एसेट है लेकिन 30 मिनट के टाइम फ्रेम का उपयोग करके, जिसका मतलब है कि हर कैंडल स्टिक 30 मिनट का समय दर्शाती है। अब ध्यान दें कि दाईं ओर के 30 मिनट के टाइम फ्रेम में आप बहुत अधिक विवरण देख सकते हैं और प्राइस के स्विंग्स को देख सकते हैं।
जबकि बाई ओर के छः घंटे के टाइम फ्रेम में यह नहीं दिखता। तो फिर से जब आपको इन लंबी वीक वाली कैंडल्स का रीटेस्टिंग जोन में प्रतिक्रिया मिली तो आप उस प्राइस एक्शन की तलाश कर रहे थे जो डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में परिवर्तन का संकेत देता है, और इस मामले में यहाँ आपको मिला inverted head and shoulder pattern ठीक उस प्रमुख सपोर्ट लेवल पर और लंबी वीक वाली कैंडल्स के साथ अंदर उच्च टाइम फ्रेम से था। स्विंग हाई को जोड़ने के लिए ट्रेंड लाइन ऊपर रखी गई। फिर जब प्राइस ने ट्रेंड लाइन को तोड़ा और मोमेंटम के साथ एक स्पष्ट हायर हाई बनाई तो यह डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड की रिवर्सल की पुष्टि करता है और आप उसी टाइम फ्रेम पर या एक और भी निचले टाइम फ्रेम पर लॉन्ग एंट्री लेंगे हमारे एंट्री strategy और टूल का उपयोग करके। हम मल्टी टाइम फ्रेम्स का उपयोग क्यों कर रहे हैं? यदि आप केवल बाई ओर के उच्च टाइम फ्रेम का उपयोग करते तो आप इस कैंडल के शीर्ष पर प्रवेश करते, जो लगभग यहाँ होता। दाई ओर के निचले टाइम फ्रेम पर इसके विपरीत निचले टाइम फ्रेम का उपयोग करके आप इस ट्रेंड में यहाँ नीचे प्रवेश कर सकते थे, जो पहले का एक स्थल होता। तो पहले स्थल पर प्रवेश करने के क्या लाभ है? एक, आप मुंह का एक बड़ा हिस्सा कैप्चर कर सकते हैं इससे पहले कि ट्रेंड बहुत अधिक बढ़ जाए और ट्रेंड की खींचाव का शिकार हो और संभवतः वापस खींच ले या पूरी तरह से रिवर्स हो जाए। दूसरा, पहले के स्थल पर प्रवेश का मतलब है अधिक मुनाफा, क्योंकि आप मुंह का एक बड़ा हिस्सा कैप्चर कर रहे हैं। तो अब विपरीत दिशा में चलते हुए एक डाउन ट्रेंड में ट्रेंड ट्रेड का उदाहरण, जिसमें मल्टी टाइम फ्रेम्स का उपयोग किया गया है। बाई ओर छः घंटे का टाइम फ्रेम है। आपके पास मूविंग डाउन ट्रेंड था और आपका शॉर्ट ट्रेड का अवसर यहाँ रीटेस्टिंग जोन में था। जब प्राइस वापस इस क्षेत्र में आई तो कैंडल का रंग बदल गया और वीक बाहर निकली हुई थी। तभी आप अंदर एक ट्रेंड परिवर्तन दिखने के लिए देखेंगे और एक निचले टाइम फ्रेम का उपयोग करेंगे, जैसे कि दाई ओर का 30 मिनट का टाइम फ्रेम। वही प्रमुख स्तर, वही पुल बैक, वही रीटेस्टिंग जोन। फिर से हमने निचले टाइम फ्रेम पर इस Candlestick Pattern के अंदर वह प्राइस एक्शन देखा जो अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में ट्रेंड परिवर्तन का संकेत देता है और यहाँ आपको यह मिला। सबसे पहले इसे एक inverted head and shoulder pattern के रूप में देखा जा सकता है, जो एक रिवर्सल पैटर्न है।
या अगर आप कैंडल क्लोज के आधार पर काम करते हैं तो यह एक पूर्ण ट्रेंड परिवर्तन पैटर्न है, क्योंकि आपके पास आपका लोअर हाई और फिर लोअर लो है और इसके साथ एक बियरिश मोमेंटम कैंडल भी है, जो सभी यह पुष्टि करते हैं कि रिवर्सल हो गई है। इसी समय आप शॉर्ट एंट्री की तलाश शुरू करते हैं, चाहे उसी टाइम फ्रेम पर या निचले टाइम फ्रेम के माध्यम से। यदि आप केवल बाई ओर के उच्च टाइम फ्रेम का उपयोग करते तो आप शॉर्ट एंट्री की तलाश तब तक नहीं करते जब तक कि वह बियरिश मोमेंटम कैंडल नहीं बन जाती। तो लगभग यहाँ दाई ओर के 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर है। इसके विपरीत निचले 30 मिनट के टाइम फ्रेम का उपयोग करके एंट्री ढूँढने के बाद आप ऊपर इस स्थल पर शॉर्ट एंट्री की तलाश शुरू कर चुके थे, जो पहले का एक स्थल था और यहाँ एक बड़ा लाभ है। तो अगला है अप ट्रेंड में एक रिवर्सल ट्रेंड का उदाहरण, जिसमें मल्टी टाइम फ्रेम्स का उपयोग किया गया है। बाई और हाई टाइम फ्रेम कैंडलस्टिक दिखाई दे रही है। आपके पास एक प्रमुख रेजिस्टेंस स्तर था, क्योंकि यहाँ रिवर्सल पॉइंट था और यही वह जगह है जहाँ आपका रिवर्सल ट्रेड अवसर शॉर्ट प्रस्तुत हुआ और यह वह जगह है जहाँ आपके पास प्रस्तुत स्तर पर एक डोजी पैटर्न बना। फिर दाई ओर लोअर टाइम फ्रेम है, जिसे एंट्री पॉइंट के लिए उपयोग किया गया था। वही प्रमुख स्तर, वही पुल बैक। यह क्षेत्र यहाँ वही क्षेत्र है। अब लोअर टाइम फ्रेम पर आप एक ट्रेंड लाइन इस प्रकार रख सकते हैं, क्योंकि प्राइस के स्विंग यहाँ दिख रहे हैं, जबकि आप यह बाई और हाई टाइम फ्रेम पर नहीं कर सकते थे। ट्रेंड लाइन के टूटने के बाद आपने इस क्षेत्र में शॉर्ट एंट्री की तलाश शुरू की, जबकि यदि आपने केवल बाई और हाई टाइम फ्रेम का उपयोग किया होता तो आप इस बियरिश मोमेंटम कैंडल के बंद होने के बाद ही एंट्री की तलाश शुरू करते, जो लगभग यहाँ दाई ओर के निचले टाइम फ्रेम पर है। तो अब विपरीत दिशा में एक डाउन ट्रेंड में एक रिवर्सल ट्रेड का उदाहरण, जिसमें मल्टी टाइम फ्रेम्स का उपयोग किया गया है। बाई ओर हाई टाइम फ्रेम की कैंडल्स दिखाई दे रही है। आपके पास एक प्रमुख सपोर्ट स्तर था, क्योंकि यह रिवर्सल पॉइंट था और यही वह जगह है जहाँ आपका रिवर्सल ट्रेड अवसर लॉन्ग प्रस्तुत हुआ और यह वह जगह है जहाँ स्तर पर इनसाइड बार और लंबी वीक वाली कैंडल्स बनी। फिर दाई और लोअर टाइम फ्रेम है जिसे एंट्री पॉइंट के लिए उपयोग किया गया था।
वही प्रमुख स्तर, वही पुल बैक, यह क्षेत्र यहाँ वही क्षेत्र है। अब यदि आप अपनी एनालिसिस के लिए कैंडल क्लोज का उपयोग करते हैं तो यह एक एंगल्फिंग कैंडल है और उसके बाद एक ट्रेंड लाइन का ब्रेक मिलता है जो एक डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में संभावित ट्रेंड परिवर्तन का एक प्रारंभिक संकेत है। इसे डबल बॉटम के रूप में भी देखा जा सकता है, जो एक रिवर्सल पैटर्न है। नेकलाइन को यहाँ हाल के स्विंग हाई पर रखा गया है और जब प्राइस ऊपर टूटती है और एक हायर हाई बनाती है तो यह डबल बॉटम रिवर्सल की पुष्टि करती है, जिससे यह एक उच्च गुणवत्ता वाला ट्रेड बन जाता है। फिर से यदि आपने केवल बाई ओर के हाई टाइम फ्रेम का उपयोग किया होता तो आप इस बुलिश मोमेंटम कैंडल के ऊपर बंद होने तक लॉन्ग ट्रेड्स की तलाश शुरू नहीं करते, जो कि यहाँ निचले टाइम फ्रेम पर है। इसके विपरीत निचले टाइम फ्रेम का उपयोग करके आपने यहाँ नीचे लॉन्ग ट्रेड की तलाश शुरू की, जो एक बड़ा लाभ है। अब अंतिम दो प्रकार की एंट्री, अप ट्रेंड में रिवर्सल ट्रेड कंटिन्यूएशन एंट्री और डाउन ट्रेंड में रिवर्सल ट्रेड कंटिन्यूएशन एंट्री, दोनों मल्टी टाइम फ्रेम्स का उपयोग करते हुए। ये वैसे ही काम करता है जैसे हमने पहले एक टाइम फ्रेम का उपयोग करते हुए दिखाया था। बस अब मल्टी टाइम फ्रेम्स को इस पर लागू करें। इससे फिर से दोहराना नहीं चाहते, नहीं तो वीडियो और लंबी बन जाएगी, इसलिए अगले विषय पर बढ़ते हैं। यदि आप इस वीडियो का आनंद ले रहे हैं तो कृपया Like बटन दबाएं, Subscribe करें और नोटिफिकेशन बेल चालू करें ताकि आपको पता चल सके कि हम कब नया कंटेंट जारी करते हैं। तो फॉल्स कैंडल्स और फॉल्स रिवर्सल क्या है, आइए इसे विस्तार से समझते हैं। आपके पास एक प्रमुख सपोर्ट स्तर था क्योंकि यहाँ रिवर्सल पॉइंट था। जब प्राइस उस स्तर तक पहुंची तो आपको कई लंबी वीक वाली कैंडल्स उस प्रमुख सपोर्ट स्तर पर बनते हुए मिली और आपने सोचा यह एक शानदार लॉन्ग ट्रेड अवसर है, मैं तुरंत एक लॉन्ग ट्रेड खोलूंगा और लाभ लेकर निकल जाऊंगा। फिर क्या होता है, प्राइस मोमेंट के साथ टूट जाती है और आप अपना पैसा खो देते हैं। यह एक फॉल्स रिवर्सल थी जिसे फेक आउट या ट्रैप भी कहा जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? शौकिया ट्रेडर जो ट्रेंड परिवर्तन की पुष्टि का इंतजार नहीं करते हैं, वे यहाँ स्तर पर कैंडल पैटर्न बनते ही तुरंत एंट्री लेते हैं और वे अक्सर अपने स्टॉप लॉस को इस क्षेत्र के नीचे कसा हुआ लगाते हैं। यदि बाजार में भारी बिक्री का दबाव आता है, चाहे वह सामान्य हो या हेरफेर किया गया हो, तो इस क्षेत्र के नीचे सभी स्टॉप लॉस एक साथ ट्रिगर हो जाते हैं, जिससे स्तर पर सभी नए खुले लॉन्ग पोजीशन एक साथ बंद हो जाते हैं।
यही कारण है कि भारी मूवमेंट कैंडल ठीक बाद में बनती है, जो इन सभी जल्दी खोली गई लॉन्ग पोजीशन के समाप्त होने का परिणाम होती है। तो हम इस समस्या से कैसे बच सकते हैं? आप पहले से ही जवाब जानते हैं। एक, हमेशा देखें कि क्या आपको ऐसा प्राइस एक्शन मिलता है जो वास्तविक रिवर्सल का संकेत देता है, और दो, रिवर्सल की पुष्टि के बाद आपको एक वास्तविक प्रमुख एंट्री पॉइंट ढूंढना होगा जो अधिकतम लाभ देता है और जोखिम को सीमित करता है। तो चलिए एक निचले टाइम फ्रेम को खींचते हैं ताकि यह दिखाया जा सके कि कैसे सभी लोग फंस गए थे। बाईं ओर वह हाई टाइम फ्रेम है जिसे हमने अभी देखा, और दाईं ओर वही एसेट है लेकिन लोअर टाइम फ्रेम के साथ, वही प्रमुख स्तर, वही डाउन ट्रेंड। यह क्षेत्र यहाँ जहाँ कैंडलस्टिक बनी, वही क्षेत्र है यहाँ। अब ध्यान दें कि इस निचले टाइम फ्रेम में आपके पास एक परफेक्ट डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न जैसा बना था। प्राइस पैटर्न से नीचे टूट गई, जो डाउन ट्रेंड की ट्रेंड कंटिन्यूएशन का संकेत है। कोई भी प्राइस एक्शन नहीं था जो रिवर्सल का संकेत दे, और न ही कुछ ऐसा था जो उच्च टाइम फ्रेम पर लंबी वीक कैंडल्स की पुष्टि करता हो, जिसका मतलब है कि कोई लॉन्ग ट्रेड नहीं था। डाउन ट्रेंड के खिलाफ लॉन्ग ट्रेड एंट्री पर विचार करने के लिए आपको दो चीज़ों की आवश्यकता होगी। एक, पैटर्न के ऊपर एक ब्रेक और एक उच्च हाई, और दूसरा, ट्रेंड परिवर्तन की पुष्टि के बाद और भी निचले टाइम फ्रेम पर जाकर एक सटीक एंट्री पॉइंट की पहचान करना जो लाभ को अधिकतम करे और जोखिम को सीमित करे। अब इस वीडियो के सबसे महत्वपूर्ण विषय पर चलते हैं। इम्परफेक्ट ट्रेंड्स तब होते हैं जब एक साथ कई प्रमुख स्तर होते हैं जो एक जोन बनाते हैं और आप सामान्य जोन और क्षेत्र में ट्रेड ले रहे होते हैं। चलिए इसे समझते हैं। तो बाईं ओर ध्यान दें, आपके पास दो प्रमुख स्तर बनाए गए होंगे, यहाँ स्तर एक और यहाँ स्तर दो। ये दो बहुत अलग और विशिष्ट प्रमुख स्तर है और यहाँ समस्या है चूँकि ये स्तर एक दूसरे के पास होते हैं। जब प्राइस इन स्तरों के पास आ रही होती है तो आप सोचते हैं, क्या मुझे Candlestick Pattern पहले स्तर पर देखना चाहिए या दूसरे स्तर पर। पास में कई स्तर होने से भ्रम और सोचने में रुकावट हो सकती है। अब इस समस्या से बचने के लिए कई स्तरों को खींचने की बजाय आप इस प्रकार एक विस्तृत जोन खींचते हैं और जोन को सामान्य क्षेत्र के रूप में मानते हैं, जहां आप Candlestick Pattern के बनने की तलाश करते हैं। यह बहुत महत्वपूर्ण है, कैंडलस्टिक को जोन के ठीक भीतर बनने की आवश्यकता नहीं होती है।
वे इसके थोड़े से बाहर भी बन सकते हैं, क्योंकि आप इसे सामान्य क्षेत्र के रूप में मान रहे हैं, जहां आप कैंडलस्टिक पैटर्न के बनने की तलाश करते हैं। तो फिर जैसे ही प्राइस यहाँ वापस खींची और जोन में प्रवेश की, आपके पास जोन और क्षेत्र के भीतर एक लंबी वीक वाली कैंडल बनी, जो एक प्रतिक्रिया दिखाती है और इसी वजह से हम इसे इम्परफेक्ट एंट्री कहते हैं, क्योंकि कैंडलस्टिक पैटर्न उस सामान्य क्षेत्र में बनता है जहां प्रमुख स्तर एक दूसरे के करीब होते हैं। इसलिए हमेशा की तरह हमें ट्रेंड परिवर्तन की पुष्टि की आवश्यकता होती है। तो आइए एक निचले टाइम फ्रेम को खोलते हैं और इसके बगल में रखते हैं। बाईं ओर हाई टाइम फ्रेम की कैंडल्स दिखाई दे रही है, जिसे हमें अभी देखा, और दाईं ओर वही एसेट का लोअर टाइम फ्रेम है, वही प्रमुख स्तर, वही डाउन ट्रेंड। यह क्षेत्र यहाँ वही क्षेत्र है। अब इस निचले टाइम फ्रेम में दाईं ओर आपने अपनी ट्रेंड लाइन ऊपर रखी थी और जब प्राइस इस स्तर को तोड़ती है तो यह डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में परिवर्तन की पुष्टि करता है और आप निचले टाइम फ्रेम पर लॉन्ग ट्रेड की एंट्रीज की तलाश शुरू करेंगे। तो चलिए इसे फिर से देखते हैं। बाईं ओर स्तर एक यहाँ है और स्तर दो यहाँ है। ये दो बहुत स्पष्ट और अलग-अलग प्रमुख स्तर है, लेकिन वे एक दूसरे के करीब हैं। तो फिर से दो स्तर खींचने और भ्रम पैदा करने के बजाय एक विस्तृत जोन बनाए और उस जोन और क्षेत्र में कैंडलस्टिक पैटर्न बनने की प्रतीक्षा करें। इसके बाद ट्रेंड परिवर्तन की पुष्टि करें। तो जैसे ही प्राइस इस क्षेत्र में आई, यहाँ आपके पास क्या था? क्षेत्र में प्रतिक्रिया दिखाने वाली एक डोजी कैंडल और फिर एक एंगल्फिंग कैंडल। तो आइए एक निचले टाइम फ्रेम को खोलते हैं और इसे इसके बगल में रखते हैं। बाईं ओर हाई टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक दिखाई दे रही है, जिसे हमने अभी देखा, और दाईं ओर वही एसेट का लोअर टाइम फ्रेम है, वही प्रमुख स्तर, वही डाउन ट्रेंड। यह क्षेत्र यहाँ वही क्षेत्र है यहाँ। तो कैंडलस्टिक के अंदर आपके पास एक ट्रेंड लाइन का ब्रेक मिलता है और प्राइस जब बुलिश मोमेंटम के साथ ऊपर टूटती है तो ट्रेंड परिवर्तन की पुष्टि होती है और आप निचले टाइम फ्रेम्स के माध्यम से लॉन्ग ट्रेड एंट्रीज की तलाश शुरू करेंगे। तो अगला, बाईं ओर आपके पास एक स्तर यहाँ है और स्तर दूसरा यहाँ है। फिर से दो अलग-अलग स्तर रखने के बजाय हमने उन्हें हटा दिया और एक जोन बनाया।
यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र है क्योंकि प्राइस ने इस क्षेत्र में समर्थन और प्रतिरोध दोनों के रूप में प्रतिक्रिया दी। तो जब प्राइस इस प्रमुख क्षेत्र में प्रवेश करती है तो आपके पास एक एंगल्फिंग कैंडल और फिर एक कैंडल रंग परिवर्तन था। तो आइए एक निचले टाइम फ्रेम को खोलते हैं और इसे इसके बगल में रखते हैं। बाई ओर हाई टाइम फ्रेम है जिसे हमने अभी देखा और दाई ओर वही एसेट का लोअर टाइम फ्रेम है, वही प्रमुख स्तर, वही अप ट्रेंड। यह क्षेत्र यहाँ वही क्षेत्र है यहाँ। तो कैंडलस्टिक के अंदर आप इसे एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न के रूप में देख सकते हैं। नेकलाइन और सपोर्ट लाइन को नीचे रखा गया और जब आपके पास यह बियरिश मोमेंटम कैंडल टूटता हुआ मिला तो रिवर्सल की पुष्टि हो गई और फिर आप निचले टाइम फ्रेम्स के माध्यम से शॉर्ट ट्रेड एंट्रीज की तलाश करेंगे। एक और उदाहरण, बाई ओर स्तर एक यहाँ और स्तर दो यहाँ। यह स्पष्ट रूप से एक बहुत महत्वपूर्ण स्तर है क्योंकि यह एक चरम स्विंग हाई है, जिसका अर्थ है कि हाल के समय में प्राइस का उच्चतम स्तर और हर बार जब प्राइस ने इस स्तर को छुआ तो स्तर पर प्रतिक्रिया हुई बिना इसे तोड़े आगे बढ़ने के। अब यह इस बात का एक बेहतरीन उदाहरण है कि आप इसे एक क्षेत्र के रूप में क्यों मान रहे हैं, क्योंकि ध्यान दें कि प्राइस थोड़ी ऊपर टूट जाती है। एक नया ट्रेडर तब सोच सकता था कि इससे शॉर्ट ट्रेड अमान्य हो जाता है, जबकि एक अधिक अनुभवी ट्रेडर जैसा कि आप आप है जानते हैं कि अगर आपको निचले टाइम फ्रेम्स के अंदर ट्रेंड परिवर्तन मिलता है तो यह शॉर्ट ट्रेड अभी भी संभव है। याद रखें कि आप Candlestick Pattern को सामान्य क्षेत्र में बनने की तलाश कर रहे हैं, इससे आपके द्वारा बनाए गए जोन के भीतर होने की आवश्यकता नहीं है। यह थोड़ा आगे भी जा सकता है। यह ऊपर की ओर ब्रेक या फॉल्स ब्रेकआउट के रूप में माना जाता है और सभी नए ट्रेडर लॉन्ग ब्रेकआउट ट्रेड्स में फंस गए। जब जैसे ही प्राइस इस क्षेत्र में प्रवेश करती है, आपके पास Hammer कैंडल और बड़ी कैंडल होती है जो क्षेत्र में एक प्रतिक्रिया दिखाती है। हमेशा की तरह हमें ट्रेड परिवर्तन की पुष्टि की आवश्यकता होती है। तो आइए एक निचले टाइम फ्रेम को खोलते हैं और इसे इसके बगल में रखते हैं। बाईं ओर हाई टाइम फ्रेम है जिसे हमने अभी देखा और दाईं ओर वही एसेट का लोअर टाइम फ्रेम है।
वही प्रमुख स्तर, वही अप ट्रेंड। यह क्षेत्र यहाँ, वही क्षेत्र है यहाँ। तो कैंडलस्टिक के अंदर आपके पास एक परफेक्ट डबल टॉप बना था। जब प्राइस बियरिश मोमेंटम कैंडल के साथ नीचे टूटती है तो ट्रेंड परिवर्तन की पुष्टि होती है और तभी आप निचले टाइम फ्रेम के माध्यम से शॉर्ट ट्रेड की तलाश शुरू करते हैं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया और यह मददगार लगा तो कृपया Like बटन दबाएं, Subscribe करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि हम नई वीडियो अपलोड करते ही आपको पता चले। तो देखने के लिए धन्यवाद और मैं आपको अगले वीडियो में मिलूंगा।